प्रश्न के कुमार ने पूछा था कि कोरोना के कारण दो वर्ष तक की यूपी पुलिस में भर्ती नहीं हुई तो क्या सरकार की भर्ती तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के अधिकतम उम्र सीमा में तीन वर्ष की छूट प्रदान करेगी? तो संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना जी ने जवाब दिया कि उम्र सीमा उम्र सीमा बढ़ाने का अभी सरकार के पास कोई भी प्रस्ताव विचाराधीन नहीं, यानी कि आप लोग की कोई भी एज रजिस्ट्रेशन नहीं मिलने वाला। यूपी पुलिस कांस्टेबल इकतालीस हज़ार या उनचास हज़ार दोनों में सिर्फ पीएसी में लड़के ही यानी कि बॉयज़ ही फॉर्म फिलअप कर पाते थे, लेकिन इस बार मेल एंड फीमेल बोथ लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अब आप लोग के लिए एक दुखद सूचना ये है कि जो आप लोग की एज थी वो आपको एज में कोई भी एज रजिस्ट्रेशन नहीं दिया जाएगा। आपकी जो एज है 18 से 22 रहने वाली है। ये आप लोग के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है, 18 से 22। सो जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। आप लोग के लिए एक अपडेट तो आ ही गया था कि जो आप लोग की छब्बीस हज़ार तीन सौ बयासी पद थे, अब वो कुल मिलाकर के तीन हज़ार के अबव यानी पैंतीस सौ के पैंतीस हज़ार के अबव आप लोग के लिए वैकेंसी आएंगी। जो इसमें बाकी की पोस्ट हैं वो किस में आएंगी, तो वो जो बाकी की जो पोस्ट हैं वो पीएसी में आएंगी। इस बार काफ़ी बदलाव होने वाला है। आपने योगी जी का भाषण भी सुना था, जो उन्होंने सदन में कहा भी था कि जो महिलाओं की तीन न्यू बटालियन बनाई गई है पीएसी की, तो जिसका मुख्यालय लखनऊ में लखनऊ में तीन महिला बटालियन बनाई गई है। जो पीएसी के पद रहेंगे लगभग सात से आठ हज़ार जो भी पद आएंगे उसमें महिला पीएसी भी फॉर्म फिलअप कर पाएंगी इस बार, यानी कि मेल एंड फीमेल। पहले क्या होता था, यानी जो पहली वैकेंसियों में आपने UPSI में भी देखा होगा, UP jail ward, UP police constable इकतालीस हज़ार या उनचास हज़ार दोनों में सिर्फ पीएसी में लड़के ही यानी कि बॉयज़ ही फॉर्म फिलअप कर पाते थे, लेकिन इस बार मेल एंड फीमेल बोथ लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अब आप लोग के लिए एक दुखद सूचना ये है कि जो आप लोग की एज थी वो आपको एज में कोई भी एज रजिस्ट्रेशन नहीं दिया जाएगा। आपकी जो एज है 18 से 22 रहने वाली है। ये आप लोग के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है, 18 से 22 ही रहेगी एज। अब आप लोग का डाउट आ जाता है कि सर ईडब्ल्यूएस का रजिस्ट्रेशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, या फिर आप लोग का ओबीसी एससी एसटी को तो पाँच साल का रजिस्ट्रेशन मिल जाता है, लेकिन ईडब्ल्यूएस को पाँच साल का रजिस्ट्रेशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। साथ ही इसका सिलेबस पे भी टॉपिक पे बात करूंगा और साथ ही इसमें बात करूंगा जो इसके एग्जाम है वो कब तक और इसके अप्लाई ऑनलाइन डेट कब तक करा सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में इन टॉपिक्स में बात करने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी पुलिस की कोई भी अपडेट सबसे पहले आपको हमारे ही यूट्यूब चैनल के द्वारा दी जाती है। चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं, जैसा कि आपको थंबनेल में भी दिखाई दे रहा होगा, पुलिस के जो छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस पद आने वाले थे वो पीएसी के और 8,714 पदों पर होगी भर्ती और पीएसी के, यानी कि जो 26,000 आपकी जो वैकेंसी आने वाली थी उसमें 8,714 पद और जोड़ लीजिए, यानी कि वही 35,000 के अबव आप लोग की भर्ती होने वाली है। एक पोस्ट की बात करें, एक पोस्ट के लिए आपके छिहत्तर बच्चे, आपकी एक सीट पे छिहत्तर बच्चे बैठेंगे, लगभग 20 लाख फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। ये खन्ना जी के द्वारा, जो सुरेश खन्ना जी, उन्होंने ये सदन में बताया भी है कि जो छब्बीस हज़ार सात सौ चौवालीस पद थे उसमें आठ हज़ार सात सौ चौदह पद पीएसी के होंगे। और इस बार पीएसी में मेल एंड फीमेल बोथ लोग, यानी कि पहले सिर्फ ऐसा होता था कि जो पीएसी की वैकेंसी आती थी उसमें सिर्फ मेल कैंडिडेट्स ही फॉर्म फिलअप कर पाते थे, लेकिन इस बार मेल एंड फीमेल दोनों लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। पीएसी की कट ऑफ की बात करें तो पीएसी की कट ऑफ सिविल पुलिस की कंपैरिजन में, यानी जो कांस्टेबल होते हैं उसकी कंपैरिजन में कट ऑफ काफ़ी कम जाती है। सो पीएसी के कट ऑफ काफ़ी कम जाएगी। ये न्यूज़ आपको अगर देखना चाहते हैं तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है गवर्नमेंट जॉब अलर्ट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसकी लिंक मिल जाएगी, वहां से क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन हो जाएगा। जैसे आप लोग ज्वाइन हो जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कमेंट में मैंने पिन भी कर चुका हूँ। यहाँ पे जैसे आप लोग कमेंट में पिन करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूज़ यहाँ पे आप लोग की आई हुई है। ये न्यूज़ कोई मैं घर से नहीं बता रहा हूँ अपनी, ये न्यूज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। देख सकते हैं हिंदुस्तान की न्यूज़पेपर की कटिंग है, जैसे आप लोग क्लिक करेंगे ये भी मैंने अपने में डाल दी है। अब आप लोग की दुखद सूचना ये थी कि आप लोग को एज रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगा। ये देख सकते हैं हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर की कटिंग मैंने डाल दी है। यहाँ पे जैसे आप लोग इस लिंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं यूपी पुलिस भर्ती में क्या उम्र सीमा में मिलेगी छूट, योगी सरकार जी ने साफ साफ यहाँ पे बता दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो छब्बीस हज़ार आपकी जो वैकेंसी होने वाली थी उसमें आपके आठ हज़ार पद मिला करके पैंतीस हज़ार के अबव आप लोग की पीएसी मिला करके इसमें वैकेंसी आने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं उम्र आयु सीमा में कोई छूट नहीं मिलेगी। सबसे हाईलाइट करने वाली बात है, योगी सरकार ने मंगलवार को यानी कि ट्यूसडे को विधानसभा में ये साफ कर दिया है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा में अनुपूरक प्रश्न ही राष्ट्रीय लोकदल रोलर की प्रश्न के कुमार ने पूछा था कि कोरोना के कारण दो वर्ष तक की यूपी पुलिस में भर्ती नहीं हुई तो क्या सरकार की भर्ती तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के अधिकतम उम्र सीमा में तीन वर्ष की छूट प्रदान करेगी। तो संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना जी ने जवाब दिया कि उम्र सीमा उम्र सीमा बढ़ाने का अभी सरकार के पास कोई भी प्रस्ताव विचाराधीन नहीं, यानी कि आप लोग की कोई भी एज रजिस्ट्रेशन नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं उन्होंने ये भी कहा था कि जो छब्बीस हज़ार सात सौ चालीस पद है उसमें P S C R H E के आठ हज़ार सात सौ चौदह पद खाली हैं। इन पदों का अधियाचन भेजा जा चुका है। ये बीस मई को अधियाचन भेजा गया था मुख्यालय को, और जो आपके पद हो जाएंगे वो पैंतीस हज़ार के अबव आपके वैकेंसी आएगी, जिसमें कि आपके सिविल पुलिस भी होगी, पीएससी भी होगी, दोनों को मिला करके आपके पैंतीस हज़ार इसमें मेल एंड फीमेल बहुत लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। देख सकते हैं जैसे मैंने बताया था इक्कीस मई 2022 को अधियाचन भेजा जा चुका है आठ हज़ार सात सौ चौदह पदों के लिए पीएससी के लिए। तो आप लोग ये जान लीजिए कि और इसमें देख सकते हैं परीक्षा में कम कम से कम 20 लाख उम्मीदवारों की बैठने की आशंका है, यानी कि 20 लाख की लोग इसमें उम्मीद जताई जा रही है। और एक पद के लिए छिहत्तर, जैसा कि मैंने बताया था अभी वीडियो के स्टार्टिंग में, एक पद के लिए छिहत्तर कैंडिडेट्स यहाँ पे बैठेंगे आपकी एक सीट के लिए। तो आपको पता ही है क्योंकि UPSI में असफल अभ्यर्थी भी लाखों युवा कांस्टेबल की तैयारी करने में किस्मत आजमाना चाहेंगे। तो यानी आप देख सकते हैं कॉम्पिटिशन कितना टफ होने वाला है। सो अभी से आप लोग इसकी तैयारी शुरू कर दें। बात कर लें इसके नंबर ऑफ क्वेश्चन की कि नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आते हैं, तो इसमें 150 क्वेश्चन आते हैं। पर क्वेश्चन के लिए आपको दो नंबर मिलेगा, यानी कि 300 मार्क्स का होता है। जब यूपी पुलिस जेल वार्डन का हुआ था तो माइनस मार्किंग की बात करें तो वन बाई थर्ड हुई थी, लेकिन यूपी पुलिस कांस्टेबल इकतालीस हज़ार और उनचास हज़ार में one by fourth negative marking हुई थी। तो वन बाई थर्ड भी हो सकती है, वन बाई फोर्थ भी हो सकती है, क्योंकि one by third UP police jail warden में कराई गई थी, जेल वार्डन में, और fireman one by third negative marking हुई थी, इसका 2020 में पेपर हुआ था। और वन बाई फोर जो निगेटिव मार्किंग हुई थी वो कांस्टेबल में इकतालीस हज़ार और उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में ये वैकेंसी में कट ऑफ मतलब माइनस मार्किंग थी। तो आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिएगा। सैंतीस क्वेश्चन के आसपास यहाँ पे हिंदी के, सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन के आसपास पर मैथ के, और सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन रीजनिंग के, और सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन जी के जी एस के यहाँ पे टोटल आते हैं। टोटल बात करी मैंने पहले बता दिया था वन फिफ्टी का यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो घंटे यानी 120 मिनट का टाइम मिलता है। इस पेपर की बात करें तो पेपर इसका ओएमआर बेस्ड, यानी कि आपका ओएमआर बेस्ड पेपर होता है, यानी ऑफलाइन इसका पेपर कराया जाता है। सो इसके फॉर्म की बात कर लें कि इसका फॉर्म कब तक रिलीज़ कर दिया जाएगा। जो इसके फॉर्म है या आप जान लीजिए जून के एंड तक इसका रिलीज़ कर दिया जाएगा। हो सकता है पंद्रह जून के बाद कभी भी इसका नोटिफिकेशन गिर सकता है। नोटिफिकेशन गिरने के 10 दिन बाद इसका फॉर्म फिलअप स्टार्टिंग हो जाएंगे। तो जून के एंडिंग तक इसके फॉर्म फिलअप 100% स्टार्ट हो जाएंगे। या आप लोग देख लीजिएगा, चाहे आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, जून के एंड तक इसके फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे। सो तैयारी शुरू कर दें। और इसकी जो एग्ज़ाम की बात है, नवंबर से दिसंबर के बीच में इसकी एग्ज़ाम डेट आ जाएगी, यानी भाई नवंबर दिसंबर के बीच में इसका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। सो अभी से तैयारी शुरू कर दीजिएगा। फिजिकल की बात कर लें तो इसमें जो गर्ल्स की हाइट होती है एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी जाती है गर्ल्स की, और एक सौ अड़तालीस centimetre S C S T की। लड़कों की बात कर लें तो वन सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर लड़कों की हाइट मांगी जाती है, और एस सी एस टी है तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट मांगी जाती है। रनिंग की बात कर लें लड़कों की 4.8 किलोमीटर विद इन आपकी 25 मिनट में निकालनी होती है। फीमेल्स कैंडिडेट्स की बात कर लें तो यहाँ पे 2.4 किलोमीटर यानी 6 राउंड आपके मांगे जाते हैं, विद इन 14 मिनट में आपको क्रैक करने होते हैं। तो एग्ज़ाम के साथ साथ यानी कि रिटन एग्ज़ाम के साथ साथ फिजिकल की भी तैयारी करते रहें। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लूँ, सबसे पहले रिटन एग्ज़ाम होता है। रिटन एग्ज़ाम के बाद आप लोग का फिजिकल कराया जाता है, यानी D V P S T height वगैरह चेक की जाती है। फिजिकल के बाद एक फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। फाइनल मेरिट लिस्ट के बाद आप लोगों का मेडिकल कराया जाता है, यानी फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम है तो आपका कोई भी कट ऑफ इसके बाद नहीं लगती, यानी कि आपका सिलेक्शन हो गया है। अगर मेडिकल में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो भी इसमें पुलिस में, यूपी पुलिस में इतना हार्ड मेडिकल नहीं होता है, तो आपका क्रैक हो जाता है। सो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी डाउट्स रह जाता है तो वीडियो के सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलने लिंक मिल जाएगी, या फिर आप गवर्नमेंट जॉब अलर्ट जैसे सर्च करिएगा टेलीग्राम चैनल पर, आप लोग वहाँ पर ज्वाइन हो जाएंगे। वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। कोई भी डाउट्स रह जाता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं न्यू वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।